सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और नोटिफिकेशन बेल को दबाइए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाली हूँ कि बच्चे का वज़न क्यों नहीं बढ़ रहा, बच्चा दुबला पतला क्यों है, उसका वेट क्यों नहीं बढ़ रहा है। ये बहुत सारे पेरेंट्स का क्वेश्चन होता है कि मैम मेरा बच्चा दिन भर खाता है फिर भी उसका वज़न नहीं बढ़ रहा है, तो ऐसा क्यों है। तो आज उसी टॉपिक को क्लियर करूँगी। वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इसमें कोई सा भी ऐसा पॉइंट हो सकता है, मैं कई पॉइंट इसमें आ, कवर कर रही हूँ, कोई सा भी पॉइंट हो सकता है जिसकी वजह से आपके बच्चे का वेट ना बढ़ा हो, इसलिए इसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और इसको शेयर भी करिएगा क्योंकि ये बहुत सारे पेरेंट्स की प्रॉब्लम है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर पसंद आएगी तो इसको लाइक भी ज़रूर करिएगा और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। जो सबसे पहली वजह होती है बच्चे के वेट ना बढ़ने की, तो वो हो सकता है कि बच्चे का लीवर कमज़ोर हो। तो बच्चे का लीवर जब कमज़ोर होता है तो आप कुछ भी बच्चे को खिलाएंगे तो वो उसकी बॉडी में नहीं लगेगा, उसका वेट नहीं बढ़ेगा। और उसमें आपको ये लक्षण दिखाई दे सकते हैं कि आप जैसे ही बच्चे को कुछ खिलाते हैं दिन भर में, बच्चा बार-बार पॉटी करने जाता है, कुछ भी खाने के बाद वो तुरंत पॉटी करने जाता है। तो अगर बच्चा खाने के बाद तुरंत पॉटी करने जा रहा है तो इसका बार-बार एक दो दिन कभी कभार ऐसा हो गया तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर कंटिन्यू ऐसा हो रहा है आपके बच्चे के साथ कि वो कुछ भी खाता है बार बार पॉटी करने जाता है, तो इस वजह से ऐसा होता है कि बच्चे को जो भी आपने खिलाया वो सारे न्यूट्रिशन बच्चे की बॉडी में नहीं पहुंच पाते हैं सही से और उसका वेट नहीं बढ़ता है। तो अगर आपका बच्चा बार बार खाने के बाद पॉटी करने जाता है, इस पर मैंने एक वीडियो बनाई है, एक होम रेमेडी है बहुत ही अच्छी, वो अगर आप अपने बच्चे को देंगी तो उसकी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वो वीडियो वहाँ से देख सकते हैं और वो रेमेडी आप अपने बच्चे पे यूज़ कर सकते हैं। और बच्चा दुबला पतला दिख रहा है, उसका वज़न नहीं बढ़ रहा, उसकी एक दूसरी वजह ये भी हो सकती है कि आप बच्चा आपका खा तो रहा है दिन भर, लेकिन उसको न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है। मतलब ये है कि आजकल बच्चों को भूख लगी तो बच्चे टॉफ़ी है, बिस्किट्स है, चिप्स है, जो फास्ट फूड होते हैं, जंक फूड होते हैं, वो खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। और पेरेंट्स, बहुत से पेरेंट्स ऐसे होते हैं जिनको शायद ये हो सकता है इतना आइडिया ना रहता हो कि वो मेरे बच्चे के लिए अच्छा नहीं है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि आसानी की वजह से भी पेरेंट्स बच्चों को चिप्स, बिस्किट वगैरह दे देते हैं। तो अगर कभी-कभार बच्चा खा रहा कोई बात नहीं, या दिन में एक बार उसने थोड़ा बहुत खा लिया फास्ट फूड कोई बात नहीं, लेकिन डेली अगर आप उसके साथ ऐसा कर रहे हैं कि उसको आप न्यूट्रिशन जो जिस खाने में होती है उससे ज़्यादा आप उसको फास्ट फूड इस तरह से दे रहे हैं, तो बच्चे का वेट कभी नहीं बढ़ेगा। आपको लगेगा कि बच्चे ने अभी एक घंटे पे चिप्स खाई थी, एक घंटे बाद उसने बिस्किट खा लिया, फिर उसने चॉकलेट खा लिया या उसने कोल्ड ड्रिंक पी लिया, तो आपको लगेगा कि बच्चा दिन भर तो खा रहा है, उसका पेट बढ़ रहा है, लेकिन वेट क्यों नहीं बढ़ रहा है। तो ऐसा इसलिए हो सकता है कि बच्चे को कोई भी न्यूट्रिशन वैल्यू नहीं मिल रही है। और एक बात ये भी हो सकती है, कभी-कभी जंक फूड बहुत ज़्यादा खाने से बच्चों का वेट बहुत तेज़ी से भी गेन होने लगता है, लेकिन उनके अंदर आयरन की कमी हो जाती है और वो देखने में आपको लगेंगे कि मोटे हैं, बहुत हेल्दी, लेकिन हम उसको हेल्दी नहीं मान सकते हैं।
बच्चे को एक्टिव होना ज़रूरी है। तो अगर आपका बच्चा अगर जंक फ़ूड खाने के बाद बहुत तेज़ी से उसका वेट बढ़ा तो ये भी बच्चे के लिए सही नहीं है। तो आपको ऐसा करना है कि बच्चे को जंक फ़ूड कम दें। आप बच्चे को फ्रूट ज़रूर दें, वेजिटेबल, ग्रीन वेजिटेबल आप बच्चे को दे सकती हैं। अगर बच्चे का वेट नहीं बढ़ रहा है तो उस पर मैंने कई वीडियो बना रखी है, बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी मैंने उसमें शेयर की है, जो अगर आप अपने बच्चे को देंगी तो आपके बच्चे का वेट बढ़ने लगेगा। उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहाँ से जाके उसको देख सकती हैं। और तीसरी वजह ये हो सकती है कि आपका बच्चा बार बार बीमार पड़ता हो, उसका इम्यूनिटी सिस्टम जो है वो काफ़ी वीक हो, वो बहुत जल्दी से बीमार पड़ जाता हो। तो अगर ऐसा है तो वो भी बच्चा दुबला पतला कमज़ोर सा नज़र आ सकता है, उसका वेट नहीं बढ़ सकता है, क्योंकि वो बार बार बीमार पड़ रहा है। जैसे ही वो थोड़ा सा कवर हुआ, दस पंद्रह दिन बाद, एक महीने बाद फिर बीमार पड़ गया और उसको बार बार फीवर ही आ जा रहा है। लेकिन बच्चे के साथ अगर ऐसा हो रहा है तो इससे भी उसका वेट नहीं बढ़ेगा। तो ऐसे टाइम में आपको ये करना है कि बच्चे को ऐसी चीज़ें दें जिससे उसकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो, जैसे कि विटामिन सी वाली चीज़ें आप दे सकती हैं जिससे बच्चे की इम्यूनिटी स्ट्रांग हो। आप ऐसी चीज़ें दें जिसमें आयरन ज़्यादा हो, आयरन की अगर कमी होगी तो भी बच्चे का वेट नहीं बढ़ेगा। बच्चे को ऐसी खाने की चीज़ें दें जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा पोषक तत्व तो शामिल हों, तो बच्चे का वेट बढ़ने लगेगा। और जो अगला पॉइंट है वो ये है कि बच्चा दिन भर खाता है लेकिन उसका वेट क्यों नहीं बढ़ा, मतलब सारे न्यूट्रिशन आप उसको दे रहे हैं, अच्छे से अच्छा उसको पोषक तत्व वाला खाना दे रहे हैं, फिर भी उसका वेट नहीं बढ़ा। तो उसका रीज़न ये हो सकता है कि बच्चा नॉर्मल है, बिल्कुल सब कुछ सही है, बच्चा बीमार भी नहीं पड़ता है, लेकिन बच्चा एक्टिव बहुत ज़्यादा है, फिजिकल तौर पर एक्टिव बहुत ज़्यादा, वो दिन भर दौड़ा करता है, कूदा फांदा करता है। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं। मेरी बेटी भी छोटी वाली जो है वो देखने में दुबली पतली है, लेकिन मैं <laughs> हर माँ बाप ये करते हैं, मैंने भी डॉक्टर से दिखाया था, अभी नहीं, जब वो एक या डेढ़ साल की, दो साल की थी तभी मैंने दिखाया था, क्योंकि मुझको भी ये टेंशन थी कि मेरी बेटी मोटी क्यों नहीं हो रही है। तो जब मैं डॉक्टर के पास पहुँची तो मेरी बेटी डॉक्टर के टेबल पे जो भी चीज़ें थी वो उसको तुरंत उसने इधर उधर करना शुरू कर दिया। मतलब काफ़ी उस टाइम में उसने मुझे परेशान किया, डॉक्टर भी हंसने लगे। डॉक्टर ने कहा आप कह रही हैं कि आपकी बेटी कमज़ोर है, दुबली पतली है, लेकिन आप ये ध्यान दीजिए कि आपकी बेटी कितनी एक्टिव है। उन्होंने मुझसे पूछा कि आपकी बेटी दिन भर घर में भी ये सब करती है, दौड़ती भागती है और ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिव रहती है फिजिकल तौर पर, तो मेरा जवाब था यस। तो फिर डॉक्टर ने कहा कि अगर ऐसा है तो आपकी बेटी बिल्कुल नॉर्मल है, वो दुबली दिखती है लेकिन वो कमज़ोर नहीं है, वो एक्टिव है बहुत ज़्यादा। आप उसको अच्छे से खिलाइए पिलाइए, बच्चे का एक्टिव रहना ज़रूरी है, बच्चे का हेल्दी होना ज़रूरी है, उसको मोटा दिखना कोई ज़रूरी नहीं है। तो एक ये चीज़ भी हो सकती है आपके बच्चे के साथ।
और एक वजह ये भी हो सकती है कि आपके बच्चे को जितनी नींद लेनी चाहिए वो उतना सोता ना हो, क्योंकि बच्चों की ग्रोथ के लिए, उनके वेट बढ़ने के लिए बच्चों का सोना भी बहुत ज़रूरी होता है। तो अगर आपका बच्चा जिस भी एज का है, जितनी नींद उसको लेनी चाहिए, अगर वो प्रॉपर वो नींद नहीं ले रहा है तो भी इससे बच्चे का वेट नहीं बढ़ता है। क्योंकि जब बच्चे सोते हैं तो उस टाइम में बच्चों का वेट तेज़ी से बढ़ता है। तो इसलिए अगर आपका बच्चा कम सोता है तो आप उसकी नींद पे ध्यान दीजिए और टाइम टू टाइम अपने बच्चे को सुलाइए ज़रूर, जिससे उसका वेट अच्छे से गेन हो सके।
और जो सबसे लास्ट पॉइंट है वो ये हो सकता है कि आपके बच्चे का वज़न बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ रहा है, वो देखने में मोटा नहीं लग रहा है, तो इसकी वजह जेनेटिक भी हो सकती है। अगर आप हस्बैंड वाइफ दोनों दुबले पतले हैं दिखने में, या आपके फैमिली मेम्बर जो भी हैं वो भी दुबले पतले हैं, मतलब फैमिली में कोई मोटा नहीं है, आपका जो फैमिली जो एक हिस्ट्री है वो उसमें सब लोग इसी तरह से हैं, तो ये भी बच्चे के जीन्स के ऊपर हो सकता है कि इसकी वजह से भी बच्चा मोटा ना हो रहा हो, मतलब दिखने में मोटा ना लग रहा हो, वो हेल्दी है लेकिन दिखने में मोटा नहीं लग रहा है। तो इसमें भी आपको टेंशन नहीं लेना है, उसमें आप बच्चे को अच्छे से अच्छा खिलाइए, न्यूट्रिशन दीजिए, बस बच्चे का हेल्दी रहना ज़रूरी है। तो ये भी एक कंडीशन थी जिसमें बच्चा आपका बहुत ज़्यादा मोटा ना दिख रहा हो, क्योंकि ज़्यादातर पेरेंट्स की यही परेशानी होती है कि मेरा बच्चा मोटा नहीं दिख रहा है। पहले मैं भी ये चीज़ सोचती थी, लेकिन जब डॉक्टर ने मुझे बताया तब से मैंने बिल्कुल सोचना छोड़। मेरी बेटी अभी भी दुबली पतली लेकिन काफ़ी एक्टिव है, चाहे वो खेल कूद हो चाहे उसकी स्टडी हो, हर चीज़ में वो अच्छी है। तो बस ये चीज़ें होना ज़रूरी है। मैं आशा करती हूँ कि आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी कि बच्चे का वेट कब नहीं बढ़ रहा है, वो दुबला पतला देख दिख रहा है तो आपको क्या चीज़ें करनी है, और कब वो दुबला पतला दिख रहा है तो नॉर्मल है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसको शेयर भी ज़्यादा से ज़्यादा करें।